इस महामारी की चलते हर तरफ लोग कर रहे हैं यूदि परणी है के शाह जहान को क्योंकि पोरोना की छपेट में आकर कब इसकी जिन्दगी कर खात्मा हो जाए कहा नहीं जा सका और इसमें चिंता की बात ये है कि कोरोना अचीन से बाहर बाहर बता लगा चीन में लोईस के चलते हाहा काल मचा लगा कि कोरोना वाइरस की पहचान कैसे की जाती है कोरोना वाइरस जो है उसके लक्षन किस तरह से है कोरोना वाइरस से बेडिग लोगों को अच्छान किस तरह सकती है उनका मता नूमोनिया में बद्र जाता है उनके पेपरे में भी सब्रमर हो जाता है जिससे किदि को भी नुकसान होता है कोरोना वाइरस जो हमेर से आज़ाँ लेकिन इतने से ही कुरोना गटर खतम नहीं हो गया बलकि और बढ़ रहा है हम आपको बताते हैं कुरोना वायरिस से बचार के लिए क्या करना ज़रूरी है और क्या नहीं सबसे पहले तो अपने हाथों को साफ रखने पर खांदे इसके लिए साबूर खाने और सेनिटाइजर का इस्तमाल करें अपने आसपास सपाई रखें और गंदगी ना फैन ले दें साफ रखने के शाह जाहन होने से बचें रोगी ए बिवार जट्टे के संपर्ग में आने से बचें सार्जनिक जबाहों पर 1095 मास्ट पहने बिमारी के लेक्षन दिखने पर डॉक्टर या नजदी की असपतार से संपर्ग करें अबुक्त ख़बर ये भी है कि पोरोना के चपेट में आतर हूँ इस डॉक्टर कुदी है मिट्स बाजी जेव बोलजी के शाजहान ओर कि ला पादानी बरते हैं ताकि करोना के कहाशक बचा ता कि पोरोना वाइरस की पहचान कैसे जाती है कोरोना वाइरस जो है उसके लक्षन किस तरह से है कोरोना वाइरस से पीडित लोगों के सिर में तेज गर्द हो सकता है उन्हें सास देने में दिक्कत हो सकती है उनका बखार निमोनिया में बदर जाता है उनके फेपरे में भी संक्रमन हो जाता है जिससे किडनी को भी रुक्सान होता है कोरोनो पैरे जानवरों के लाए एक आद्मी से दूसे आद्मी उस्टाला है लेकिन इतने से ही कोरोना कट्राइब की आद्मी के जान रहा है